Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth Saga 23rd of January 2024। लगातार दूसरा हफ्ता हो गया दोस्तों इस बात को डिस्कस करते हुए कि Market जब तक ये गैप 45,000 से 45,500 का जो ये गैप है, जब तक इसको फिल नहीं कर लेगा market will continue to remain weak. Ultimately आज के दिन क्या हुआ, ये गैप फिल हो चुका है। तो दोस्तों अब क्वेश्चन आता है कि आगे का क्या व्यू निकल करके आ रहा है, ऑप्शन डेटा क्या बोल रहा है, आगे की रणनीति क्या रखनी है, everything we are going to discuss in this important video. Let's go. लेकिन दोस्तों इस बात में कोई भी दो राय नहीं है कि Market में आज सॉलिड वीकनेस थी। और सॉलिड वीकनेस क्यों थी? क्योंकि आज के दिन फिर से एफ आई आईज ने बड़ा माल सेल किया है। कितना सेल किया आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन आउट ऑफ वन स्टॉक, मतलब अगर आप एक स्टॉक बढ़ रहा था तो उसके अगेंस्ट छः stocks गिरते हुए दिखाई पड़ रहे थे। 322 stocks were advancing and declining stocks were more than 1800। और उसके पीछे का रीज़न ये है दोस्तों कि आज के दिन मिड कैप और स्मॉल कैप stocks में सॉलिड गिरावट थी। In fact large cap stock भी कुछ ज़्यादा रहम वहाँ पर भी नहीं था। आ, मिड कैप और स्मॉल कैप में ज़्यादा गिरावट दिखाई पड़ रही थी। लेकिन अगर हम लोग ग्लोबल मार्केट्स के बारे में बात करें ना तो ग्लोबल मार्केट्स आज बहुत ज़्यादा नेगेटिव है और ना ही बहुत ज़्यादा पॉजिटिव। इनफैक्ट डाउ जोन्स के बारे में बात करें फ्लैट ट्रेड कर रहा है, European markets are flat, Gift Nifty is also trading flat, slight mild positive. आज के टॉप गेनिंग, uh, stocks के बारे में बात करें तो टॉप गेनर्स में थे, लीड कर रहा था Cipla 7% up because of its good results. इसके अलावा Sun Pharma, Bharti Airtel, ICICI Bank and Hero MotoCorp were the other top gainers. ICICI Bank के रिजल्ट्स भी अच्छे हैं। I want you to study the chart of ICICI Bank क्योंकि मेरे हिसाब से आईसीआईसीआई बैंक में पॉजिटिव मोमेंटम आगे भी कंटिन्यू रहेगा। दोस्तों ये मत कहना कि बताया नहीं था। I also want you to study the, uh, chart of Bharti Airtel. ये दो stocks हैं जिनको कि आपको स्टडी करना चाहिए। टॉप लूजर्स के बारे में बात करें, इंडसइंड बैंक पुअर रिजल्ट्स 6% की गिरावट, Coal India 6% down, ONGC 5% down, Adani Port 4.5, SBI Life 4.5, इन सभी में प्रॉफिट बुकिंग आपको दिखाई पड़ रही थी। अब दोस्तों लास्ट एक हफ्ते में जिन stocks में सबसे ज़्यादा बाइंग हुई है, आज की गिरावट को इंक्लूड करके, अगर आज की गिरावट को भी इंक्लूड कर लें सो लीड कर रहा है सिप्ला 11% ऊपर, Bharti Airtel, Sun Pharma, Apollo Hospital, Tech Mahindra are the other stocks. मेरे हिसाब से दोस्तों भारती एयरटेल का चार्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, you must study it, I have already told you. सबसे ज़्यादा गिरावट कहाँ दिखाई पड़ रही है? HDFC Bank. दोस्तों आपको इसमें कोई भी दो राय नहीं होनी चाहिए कि अगर बैंक निफ्टी को गिराना है तो सिंपल चीज़ है दोस्तों, अगर आप पूरा जोर लगा देंगे Union Bank, Maharashtra Bank, Central Bank और ये जितने भी छुटपुट बंधन बैंक, आरबीएल बैंक, इन सबको जोर लगा देंगे तब भी बैंक निफ्टी नहीं गिरेगा। तो टारगेट कहाँ करना है? जो लीडर है, सीधे सीधे वजीर को मारो, और वजीर को मार के बैंक निफ्टी को नीचे लाया गया है। HDFC Bank is down 12.5% और HDFC Bank का ऑलमोस्ट 20% का वेटेज है। 20% का मतलब समझते हैं आप, 20% का मतलब ये हो गया सीधे सीधे 2.5% जितना भी बैंक निफ्टी गिरा है उसमें 2.5% का सीधा सीधा कंट्रीब्यूशन H D F C bank का है। तो आप खुद समझ लीजिए कि H D F C bank का की गिरावट का कितना बड़ा रेलेवेंस है फॉर बैंक निफ्टी करेक्शन। इसके अलावा इंडसइंड बैंक का भी अच्छा खासा वेटेज है। You know, IndusInd bank is also down ten and half percent in last one week. L T I M, Hindustan Unilever, Asian Paints are the other top under performers. अब दोस्तों यहाँ पर बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। दोस्तों मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि जिन stocks में एक्यूमुलेशन हो रहा है उसके पीछे का रीज़न है। कौन से stocks एक्यूमुलेट किए जा रहे हैं? Bharti Airtel, H U L, H U L दोस्तों चार परसेंट के आसपास गिरा आज के दिन। रिलायंस, मारुति, इन्फोसिस। अब दोस्तों मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ कि आप ये स्टॉक बाय कर लें, but I want you to study that. दोस्तों कुछ ना कुछ तो आपको स्टडी करना पड़ेगा ना, कुछ ना कुछ तो आपको बैक टेस्ट करना पड़ेगा कि हाँ भारती एयरटेल को मैंने रडार पे रखा, अब भारती एयरटेल को जब से मैंने रडार पे रखा उसके बाद स्टॉक ने कैसा परफॉर्म किया, ताकि आपको ये तो कॉन्फिडेंस हो ना कि फ्यूचर में इसी प्रकार का एक्शन अगर होगा तो मुझे क्या एक्शन करना चाहिए। भाई अपन आपको सिर्फ बता ही सकते हैं, अल्टीमेटली करना है क्या नहीं करना वो सब आपका आपको ज्ञान है। एनीवे दोस्तों बात करते हैं हम लोग निफ्टी बैंक की। सो निफ्टी बैंक में आज के दिन 45,000 के जो ये जो गैप था वो फिल हो गया। अगर आप मुझसे पूछें क्या होना चाहिए तो दोस्तों I am expecting a pull back, और I am not expecting a very huge pull back, क्योंकि जब कभी भी इस प्रकार की रेड कैंडल बनती है इसका मतलब क्या है कि Market में बड़े प्लेयर्स ने बड़ी क्वान्टिटी में एग्जिट किया है, और जब बड़े प्लेयर्स बड़ी क्वान्टिटी में एग्जिट करते हैं तो नो वीकनेस आगे भी कंटिन्यू रह सकती है। But I am expecting a short pull back. और ये पुल बैक मैं कहाँ तक एक्सपेक्ट कर रहा हूँ? I am expecting the pull back up to the levels of 46,000। ये लेवल्स हैं जहाँ तक का पुल बैक मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद मैं फ्रेश गिरावट की भी एक्सपेक्टेशन रख रहा हूँ। अगर आपका क्वेश्चन है कि फ्रेश गिरावट कितनी हो सकती है तो दोस्तों इस, इस ट्रेंड लाइन को ऐसे जोड़िए, you know join this trend line with the, इस तरह से मैं आपको थोड़ा सा ऐसे रफ लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। This is the trend line which once again मतलब इसको आप अपने तरफ से अच्छे से ड्रॉ कर लीजिएगा। Basically I want you to join this, this and this point. So ये वो फॉल है जो कि मैक्सिमम फॉल है। ओके, ये जो ट्रेंड लाइन है ये मैक्सिमम फॉल है फिलहाल। दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें शॉर्ट टर्म के लिए, सो जैसा कि आप देख सकते हैं जैसे ही 44,900 के लेवल्स आए, इनफैक्ट जैसे ही जैसे ही गैप फिल हुआ वहाँ पर एक बाइंग इमर्ज होकर के आ रही है। So I am expecting a pull back. मैं दोस्तों forty, forty five thousand eight hundred, forty six thousand तक के लेवल्स का पुल बैक एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि मेरी तरफ से जो Market में गिरावट का सबसे बड़ा रीज़न था which was gap, that has already been filled. अच्छा, काफ़ी सारे लोग निफ्टी 50 के गैप के बारे में भी बात कर रहे हैं दोस्तों। निफ्टी 50 का जो गैप है वो तो बहुत ही गहरा है, वो है ऑलमोस्ट 1000 पॉइंट्स डाउन। अगर आप देखें तो ये वो गैप है और ये गैप है 20,250 से 20,500, ये 250 पॉइंट का गैप है जो कि यहाँ पर क्रिएट हो रखा है। अब अगर आप मुझसे पूछें कि क्या ये गैप फिल होगा, तो दोस्तों अगर ये गैप फिल होगा तो यहाँ से निफ्टी 50 को हज़ार पॉइंट के आसपास गिरना पड़ेगा। तो हज़ार पॉइंट गिरने का मतलब क्या है, हज़ार पॉइंट गिरने के लिए सिर्फ एक ही स्टॉक काफ़ी है और वो है रिलायंस। अगर रिलायंस गिर जाता है तो भाई ये जो पाँच परसेंट की गिरावट है निफ्टी फिफ्टी में वो और भी गहरा सकती है। सो अगर आप मुझसे पूछें क्या दिखाई पड़ रहा है, तो दोस्तों मेरे हिसाब से निफ्टी बैंक में मैं पुल बैक एक्सपेक्ट कर रहा हूँ और निफ्टी फिफ्टी में भी चार्ट वीक ही बना है क्योंकि अल्टीमेटली डे लो के आसपास क्लोजिंग हुई है। एक माइनर पुल बैक के बाद अगर बजट में कुछ भी एक्साइटिंग नहीं होता है तो दोस्तों Market में गिरावट गहरा सकती है, क्योंकि आ, ऐसा एक्सपेक्टेड है कि बजट में कोई ज़्यादा फायर वर्क एक्सपेक्ट नहीं करना है। वोट ऑन अकाउंट है इस बार, वोट ऑन अकाउंट के चलते जो सेक्टर्स, जो आ, जो पॉलिसीज़ गवर्नमेंट की हैं उन्हीं पॉलिसीज़ में ही पैसा जाएगा। तो बेसिकली जो प्रोजेक्ट्स गवर्नमेंट ने अंडरटेक कर रखे हैं उन उन्हीं प्रोजेक्ट्स की तरफ पैसा एलोकेट होता हुआ दिखाई पड़ सकता है। कोई मेजर अनाउंसमेंट की एक्सपेक्टेशन रखना बेवकूफ़ी है। ऑप्शन डेटा क्या बोल रहा है उसको जानने से पहले दोस्तों क्विकली एक बार नजर डालते हैं आज के दिन F I I D I S ने क्या किया। एफ I S ने सेलिंग करी है मैसिव 3115 करोड़ की और डी I S की तरफ से बाइंग हुई है 215 करोड़ की। तो एफ I S की हैवी सेलिंग के अगेंस्ट डी I S बिल्कुल लेटते हुए पाए गए हैं और सिर्फ मात्र 215 करोड़ की उन्होंने फ्रेश बाइंग करी है क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि हो सकता है Market में गिरावट और भी गहरा सकती है। सो क्वेश्चन आता है कि बैंक निफ्टी में क्या हो सकता है, निफ्टी फिफ्टी में क्या हो सकता है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि Market में आफ्टर ऑल क्या पोजीशंस बन रखी हैं। तो निफ्टी बैंक को देखें तो पुट कॉल रेशियो है 0.51 जो कि बताता है कि निफ्टी बैंक ओवरसोल्ड टेरिटरी की तरफ पहुंच गया है। तो यहां से कोई भी फॉल निफ्टी बैंक के लिए एक सॉलिड पुल बैक ला सकता है, एक सॉलिड शॉर्ट कवरिंग ला सकता है। क्योंकि जैसे कि आपको मालूम है दोस्तों, बजट से पहले सभी लोग थोड़ा सा प्रॉफिट को बुक करना भी चाहेंगे और गैप भी कंप्लीट हो गया, भाई गैप भी फिल हो गया है, अपनी जो, जो, जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल था वो भी आ चुका है 45,000 के लेवल्स। तो बजट से पहले कुछ प्रॉफिट को बुक करना in in terms of short covering आपको, आपको ऐसा, आपको ऐसा एक्सपेक्ट करना चाहिए। गारंटी तो भाई किसी चीज़ की नहीं, क्योंकि अगर आप देखें पोजीशन जिस प्रकार से बनी हुई हैं तो यहाँ पर एक सॉलिड वॉलेटिलिटी की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। नीचे के लेवल पे फोर्टी, फोर थाउजेंड पे सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग है, तो सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग है फोर्टी सिक्स थाउजेंड। तो 2000 पॉइंट का अगर आप देखें तो एक रेंज क्रिएट हो रखी है, आप देख पा रहे हैं। मैं बात कर रहा हूं दोस्तों, I am talking about this January expiry which is on twenty fifth of January. तो अगर आप देखें तो एक बहुत ही सॉलिड, बहुत ही सॉलिड गैप क्रिएट हो रखा है 2000 पॉइंट का। तो Market ये 2000 पॉइंट की वॉलेटिलिटी एक्सपेक्ट कर रही है, क्योंकि जो पुट राइटिंग की पोजीशन है, जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल बने हुए हैं वो फोर्टी फोर थाउजेंड के लेवल्स नीचे के लेवल पर और फोर्टी सिक्स थाउजेंड का रेजिस्टेंस जो कि ऊपर के लेवल पर बन रखा है। लेकिन निफ्टी फिफ्टी में गिरावट की गुंजाइश थोड़ी सी ज़्यादा है, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी अभी भी ओवरसोल्ड जोन पे नहीं गया। Put call ratio is 0.63, I will enlarge it for your better understanding. तो put call ratio Nifty fifty zero point six three जो कि बताता है कि यहाँ से गिरावट और गहरा सकती है। सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग कहाँ हो रखी है, सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हो रखी है 21,000 के लेवल पर।
सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग हो रखी है 21,500 के लेवल पर। तो अगर आप देखें तो ये जो जोन है 500 पॉइंट का, इस बीच में इसमें पोजीशन ज़्यादा है नहीं। इसका मतलब क्या है, Market ह्यूज वॉलेटिलिटी एक्सपेक्ट कर रही है और Market ये बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रही है कि इस you know इस रेंज में एक्सपायरी होगी। Market एक्सपेक्ट कर रही है कि वॉलेटिलिटी रहेगी, इसीलिए इस पूरे के पूरे जोन में ज़्यादा पोजीशन क्रिएट नहीं हुई हैं। सो निफ्टी 50 में व्यू ये निकल करके आ रहा है कि निफ्टी 50 में वीकनेस कंटिन्यू रह सकती है विद बिग वॉलेटिलिटी। दोस्तों सबसे बड़ी दिक्कत जानते हो क्या है कि Market stocks को वैल्यूएशन देने में घबरा नहीं रही है। Market में वैल्यूएशन आप ले लीजिए, आपका स्टॉक का प्राइस ऊपर चढ़ जाएगा, लेकिन आप उसको रिजल्ट्स में तब्दील तो करिए। लेकिन जब बात ये है, जब बात आती है रिजल्ट्स की, जब बात आती है नंबर्स को डिलीवर करने की, सारी की सारी कंपनी टाटा एफ एस। अब दोस्तों आपके सामने टलना प्लेटफॉर्म के नंबर हैं, बेहतरीन स्टॉक, बेहतरीन कंपनी और बेहतरीन परफॉर्म भी कर रहा था। अब रिजल्ट्स देखिए आप, रेवेन्यू पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में बिल्कुल फ्लैट, प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें डाउन, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में डाउन है प्रॉफिटेबिलिटी। अगर मार्जिन के बारे में बात करें पिछले क्वार्टर में 17.3% के मार्जिन थे जो कि रिड्यूस होकर के 16.9% आए हैं। भाई अपने साथ बिल्कुल सिंपल है, मैं किसी स्टॉक के साथ I am not here to marry any stock. अगर कोई स्टॉक बेहतरीन परफॉर्म करेगा I will stick with it, I will buy more. अगर वो स्टॉक अंडर परफॉर्म करेगा तो दोस्तों मैं अपनी पोजीशन को काट लेता हूँ, because मेरे साथ बिल्कुल सिंपल है, I am here to make money, I am here to you know not to marry any particular stock. Tanla के बारे में बात करें, बेहतरीन स्टॉक है, बेहतरीन फ्रेंचाइज है, लेकिन अगर आप मुझसे पूछें कहाँ पर एक बेहतरीन बेट बन सकती है, 1200 एंड अबव, 1200 के लेवल पर अगर आप देखें बार बार रेजिस्टेंस फेस हो रहा है, स्टॉक गिर जा रहा है। 1200 के लेवल टूटते हैं, एक बड़ा मूवमेंट पॉसिबल है, उसके पहले stock is likely to consolidate. अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, येस why not, लेकिन अगर आप मोमेंटम चाहते हैं, अगर आप you know एक बड़ा पैसा चाहते हैं in in a reasonable time frame, मेरे हिसाब से 1200 के रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट का वेट करना चाहिए। अब स्टॉक लाइक पिडिलाइट, अब दोस्तों Market ने इनको क्या वैल्यूएशन, क्या प्राइस टू अर्निंग रेशियो दे रखा है, लेकिन क्या ये ग्रोथ दे पा रहे हैं? आप खुद देखिए पिछले साल के कंपैरिजन में कितना प्रॉफिट ऊपर है। प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें तो आपको लग रहा होगा 67.8% ऊपर है। रेवेन्यू के बारे में बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में रेवेन्यू इज फ्लैट, 4.4% का इजाफा है as compare to last year. So basically volumes बढ़े नहीं है, धंधा बढ़ा नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है? प्रॉब्लम आ रही है वॉल्यूम ना बढ़ने का, जबकि मेरे हिसाब से there is just no reason why volume should not increase, क्योंकि अगर आप देखें तो you know revenues बढ़ने के सारे के सारे रीज़न जिस प्रकार से हाउसिंग सेक्टर अच्छा परफॉर्म कर रहा है, सो पिडिलाइट की रिक्वायरमेंट ऑफकोर्स बढ़नी चाहिए। बट अगर हम लोग बात करें मार्जिन की, दोस्तों पिछले साल जहां मार्जिन थे 16.5% के, वहां मार्जिन हुए हैं twenty, twenty three point seven percent, तो मार्जिन में हमको क्लियर कट इजाफा दिखाई पड़ रहा है। अब स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों तो स्टॉक पिछले उसी रेंज में करीब करीब दो सालों से घूम रहा है, बहुत ही छोटी सी जोन में, बहुत ही छोटी सी रेंज में स्टॉक पिछले दो साल से घूम रहा है। अगर आप देखें 2021 के एंड में भी stock was trading in the same zone of 2300 2500, can you see this? ये 2021 की बात हो रही है और 2022 हो गया, 2023 हो गया, अभी 2024 शुरू हो गया, स्टॉक वही ट्वेंटी 2300 से 2500 के जोन में घूम रहा है। अगर आप मुझसे पूछें क्या हो सकता है दोस्तों, 2300 के आसपास स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। अगर स्टॉक 2300 के आसपास आता है स्ट्रॉन्ग बाय। अगर आप स्विंग ट्रेडर हैं 2700 2800 के आसपास एक, एक डिमांड जोन, एक सप्लाई जोन है जहां पर लोग प्रॉफिट को बुक करते हैं। तो एक बड़ा पैसा बना है लोगों का in terms of swing trading. अपने आराम से आप 3-4 महीने रोकिए स्टॉक को, तेईस सौ रुपये के आसपास बाय करिए और पच्चीस, सत्ताईस सौ, अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास स्टॉक को आप सेल कर सकते हैं। सो अगर आप मुझसे पूछें क्या कर सकते हैं तो मेरे हिसाब से स्टॉक में 2300 के आसपास स्टॉक के आने का वेट करना है फॉर फ्रेश एक्यूमुलेशन। एक स्टॉक जिससे कि मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छी उम्मीदें थी, स्टॉक का नाम है जे एस डब्ल्यू एनर्जी, लेकिन मुझे लगता है स्टॉक में जिस प्रकार की एक्सपेक्टेशन थी मुझे उस प्रकार के रिजल्ट्स नहीं आए हैं। अगर आप प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें, पिछले साल के कंपैरिजन में 25% का इजाफा है इन प्रॉफिटेबिलिटी। रेवेन्यूज़ के बारे में बात करें, पिछले साल के कंपैरिजन में 13.1% का इजाफा है। आपको लग रहा होगा नंबर्स अच्छे हैं, I am not saying at all कि नंबर्स खराब है, numbers are good, but I was expecting slightly better results. अगर बात करें मार्जिन्स की, पिछले साल थे 27.8% के मार्जिन्स, अभी कंपनी ने मार्जिन्स में इजाफा दिखाया है। यही रीज़न है दोस्तों कि कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी इंटैक्ट होती हुई दिखाई पड़ रही है। लेकिन अगर दोस्तों स्टॉक को देखें तो लास्ट ईयर स्टॉक 2023 की स्टार्टिंग में ट्रेड कर रहा था मात्र दो सौ, दो सौ बीस रुपये के आसपास। स्टॉक डबल हो चुका है। स्टॉक है risen from 200, 220 levels to 520 levels। तो मतलब आप समझ सकते हैं जो स्टॉक की ग्रोथ हो चुकी है। तो मेरे हिसाब से स्टॉक में, आ, थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आना लाजमी है। स्टॉक में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग मतलब अगर आप मुझसे पूछें strong support zone which is somewhere close to 400 to 420। मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक इस जोन की तरफ आता हुआ दिखाई पड़ेगा। जो लोग बाय करना चाहते हैं पावर में, पावर एनर्जी के stocks में बाइंग करना चाहते हैं, so this stock can give you the opportunity at this zone. Technically दोस्तों बाय करना है नहीं करना, that remains with you, that remains your own personal choice. Results दमदार रहे हैं यूनाइटेड स्पिरिट्स के। अब दोस्तों यूनाइटेड स्पिरिट्स के अगर आप पिछले साल से कंपेयर करें प्रॉफिटेबिलिटी को 64% का जंप है। अगर हम लोग बात करें रेवेन्यू की 8% का जंप है और उसके पीछे का रीज़न क्या है दोस्तों, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ने का रीज़न है मार्जिन। पिछले साल जहां कंपनी के मार्जिन थे मात्र 13.5%, तो कंपनी ने अपने मार्जिन को बढ़ाया है और ऑलमोस्ट 3%, 280 बेसिस पॉइंट्स का इजाफा किया है। यही रीज़न है दोस्तों कि स्टॉक में जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो आपको स्टॉक के प्राइस ग्रोथ में भी दिखाई पड़ेगी। स्टॉक अगर आप देखें तो स्टॉक पिछले तकरीबन 2 महीने से एक छोटी सी रेंज में ट्रेड कर रहा है। I am confident दोस्तों ये स्टॉक इस रिजल्ट के बाद डेफिनेटली ब्रेकआउट करना चाहिए, ऐसा एक्सपेक्टेड है। And once this stock breaks out the levels of 1100, I am confident stock बहुत ही जल्दी 1200, 1250 की तरफ जाता हुआ दिखाई पड़ सकता है। सो मेरे हिसाब से दोस्तों ये वो स्टॉक है जो कि आपकी नज़रों पर, आपकी वॉच लिस्ट पर टॉप पे होना चाहिए कल के दिन, जिसमें कि मेजर एक्शन होता हुआ दिखाई पड़ सकता है। दोस्तों लास्ट दो स्टॉक डिस्कस करेंगे, one is MGL and another stock. दोस्तों एमजीएल को अगर हम देखें तो रेवेन्यू पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 0.3% डाउन है। इसके चार्ट को भी हम स्टडी करेंगे तो आपको सारा खुलासा होगा। प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 6.3% डाउन है। मार्जिन पिछले क्वार्टर में 27.7% थे, अभी मार्जिन ड्रॉप होकर के 26% आए हैं। और मैंने आपको क्या बताया दोस्तों, Market आपको वैल्यूएशन देने से नहीं घबराता, Market आपके स्टॉक के प्राइस को ऊपर ले जाने से नहीं घबराता, आप डिलीवर तो करें। अब दोस्तों अगर आप देखें स्टॉक 2023 की स्टार्टिंग में ट्रेड कर रहा था आठ सौ रुपये के प्राइस पे, इनफैक्ट पिछले क्वार्टर के बारे में बात करें तो लास्ट क्वार्टर में स्टॉक ट्रेड कर रहा था करीब हज़ार रुपये, ग्यारह सौ रुपये के आसपास। अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है थर्टीन हंड्रेड के आसपास। स्टॉक थर्टी परसेंट ऊपर लेकर के जाया गया है इन लास्ट वन क्वार्टर। लेकिन कंपनी ने क्या डिलीवर करा है? कंपनी ने डिलीवर किया एब्सोल्युटली फ्लैट रिजल्ट्स। अगर आप बात करें स्टॉक की तो दोस्तों ये stock this is the resistance zone which is thirteen hundred zone, तेरह सौ के आसपास आकर के स्टॉक नीचे गिर जाता है। Can you see this year? दो हज़ार अट्ठारह में भी ऐसा ही हुआ है, दो हज़ार उन्नीस में भी, बीस में, इक्कीस में, और अभी दोस्तों मेरे हिसाब से स्टॉक में जब तक थर्टीन हंड्रेड के ऊपर you know clear cut breakout नहीं होता, I don't think so it's a great buy. Stock में यहाँ पर आठ सौ, साढ़े आठ सौ के आसपास, नौ सौ रुपये के आसपास आप बाइंग करिए और तेरह सौ के आसपास प्रॉफिट बुकिंग करिए। तो ये वो दोस्तों स्टॉक है जो कि बिल्कुल रेंज में रहते हैं, ब्यूटीफुल अपॉर्चुनिटी देते हैं पचास पचास परसेंट के प्रॉफिट को बनाने का, और वो भी बहुत ही शॉर्ट टर्म है, मतलब छः महीने में स्टॉक आपको फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट बना करके दे देते हैं। लेकिन ध्यान क्या रखना है, सही लेवल पर सही समय पर बाय करना है। अब काफ़ी सारे लोग घबरा रहे थे कि जी एंटरटेनमेंट लिमिटेड में क्या हुआ। दोस्तों जी एंटरटेनमेंट लिमिटेड में जिस दिन से ये बात क्लियर हो गई थी कि सोनी के साथ उनका डीमर, उनका मर्जर फेल हो रहा है स्टॉक के लिए, वो चीज़ उस-, उसी दिन नेगेटिव हो गई थी। और स्टॉक में आज के दिन, अ, थर्टी परसेंट की गिरावट है, लास्ट एक हफ्ते में स्टॉक में फोर्टी परसेंट की गिरावट है, और मेरे हिसाब से स्टॉक में गिरावट आगे भी कंटिन्यू रह सकती है। एटलीस्ट मैं तो कन्विंस नहीं हूँ स्टॉक को बाय करने को एट दिस प्राइस जोन। अगर स्टॉक के बारे में बात करें तो दोस्तों स्टॉक में गिरावट जो नेक्स्ट सपोर्ट जोन दिखाई पड़ रहा है that is somewhere close to one sixteen to one twenty. Stock में आगे भी गिरावट कंटिन्यू रह सकती है। सो जो लोग, अ, इन्वेस्ट करना चाहते हैं मेरे हिसाब से थोड़ा सा वेट करें। वीडियो पसंद आया do not forget to smash the like button and do share with your friends. Until then bye bye for now.